hi guys, Priya's kitchen में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं सूखे मटर आलू की सब्जी। ये gravy वाली बनाएंगे, बहुत ही कम मसालों के साथ, बहुत ही कम सामान के साथ। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं सूखे छोले मटर की सब्जी। तो यहाँ पास मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक बड़े चम्मच के करीब oil. Oil डाल के डालने के बाद यहाँ पास मैंने ये मटर लिए हैं, जिसे मैंने पहले से ही बॉईल करके ले लिया है। आप चाहें तो इसे पूरी रात के लिए मटर को फिंगा दें और सुबह सुबह इसे बॉईल कर लें। तो अब हम डालेंगे इस oil में मटर को और हाई फ्लेम में ही इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए हम इसे इस तरीके से रोस्ट कर लेंगे। ऐसे करने से मटर में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप ना करना चाहें, ऐसा ना करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं इसे। आप डायरेक्ट भी gravy में मटर डाल सकते हैं। तो इसे हम हाई फ्लेम में अच्छी तरीके से इसी तरीके से हम पका लेंगे। तो ये देखिए हमारे मटर को अच्छी तरीके से हमने इसे पका लिया है। तो बस अब हम इसे निकाल देंगे। निकालने के बाद इसी कढ़ाई में हम फिर से oil डालेंगे। तो मैंने यहाँ oil फिर से इस कढ़ाई में डाल दिया है। Oil अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे लहसुन। तो यहाँ मैंने तीन लहसुन की कलियाँ ली थी, जिसे छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है। एक Hari Mirchi डालेंगे। एक बार हम इसे चला लेंगे। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें jeera. साथ ही हम इसमें डालेंगे tej patta, dalchini का टुकड़ा। मैंने जैसे कहा कि मैं बहुत ही कम मसालों के साथ बना रही हूँ, तो बस हम इसमें इतने ही मसाले डालेंगे। यहाँ पास मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अगर आप चाहें तो प्यूरी भी डाल सकते हैं प्याज को पीस कर, लेकिन मैं इसे इसी तरीके से बना रही हूँ और ये तब बहुत अच्छा लगता है खाने में। जितना सिंपल है खाने में उतना ही tasty लगता है। तो मैंने यहाँ पास adrak lahsun का पेस्ट मैंने इसमें डाला है। तो ये देखिए हमारे सारे जो प्याज adrak lahsun का पेस्ट अच्छी तरीके से पक चुका है। तो यहाँ पास मैं डाल रही हूँ टमाटर प्यूरी। मैंने तीन टमाटर लिए था जिसे मैंने ग्राइंड कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ टमाटर को छोटे टुकड़ों में भी डा, डा, काट कर डाल सकते हैं। तो इसे अब हम अच्छी तरीके से पकने देते हैं। तो गाइज़ अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो ये देखिए हमारे टमाटर को पकते हुए एक मिनट के करीब हो चुका है। तो अब इस टाइम पे मैं इसमें डाल रही हूँ सूखे मसाले। तो मैंने यहाँ डाला है लाल mirchi powder. आप तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। Dhaniya powder डालेंगे। साथ ही इसमें हम डालेंगे haldi powder.
और सभी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से ग्रेवी में मिला लेंगे। मसाले भी हमारी ग्रेवी के साथ अच्छे तरीके से पक जाएँगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें और इसे भी हम मिला लेंगे और अच्छी तरीके से हम ग्रेवी को पकने देते हैं। तो ये देखिए जो हमारे मसाले थे और टमाटर अच्छी तरीके से पक चुके हैं। तो अब इस टाइम पे मैं इसमें डाल रही हूँ बॉयल आलू। मैंने चार आलू लिए थे जिसे मैंने उबाल लिया है और उसे इस तरीके से मैंने छोटे टुकड़ों में मैंने काट दिए, काट लिया है। इसे भी हम अच्छी तरीके से मसाले में मिक्स कर लेंगे। और जो हमने मटर को अच्छी तरीके से रोस्ट करके रखा था, हम मटर भी अब इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें सारे आलू में अच्छी तरीके से मसाले लग चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे मटर और मटर और आलू को हम अच्छी तरीके से पाँच मिनट के लिए हम इसी तरीके से पका लेंगे। इस तरीके से पकाने से सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप इसमें डायरेक्टली आलू मटर डालने के बाद आप पानी डाल देंगे तो उतना अच्छा टेस्ट नहीं रहता, लेकिन अगर आप ग्रे मसाले के साथ आलू और मटर को अच्छी तरीके से भून लेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये देखिए मैंने इसे पाँच से सात मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लिया था। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो ग्रेवी आपको कितनी गाढ़ी कितनी पतली रखना है तो आप उस हिसाब से इसमें पानी ऐड करें। तो यहाँ पास मैंने पानी डाल दिया है, लेकिन मुझे थोड़े से इसमें ग्रेवी कम लग रही है तो मैं इसमें और पानी डाल रही हूँ, क्योंकि अभी ये पकेगी तो ग्रेवी और कम होगी। तो मैंने इसमें और पानी डाला है। अब इसे हम ढक कर हाई फ्लेम में ही 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे। तो ये देखिए मैंने इसे ढक कर पकने दिया है। 10 मिनट इसे पकते हो चुका है। तो इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा Garam Masala. आप चाहें तो यहाँ पर छोला मसाला, सब्जी मसाला, जो मसाला है आप वो डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर Garam Masala डाल रही हूँ। साथ ही इसमें हम डालेंगे Hari Dhaniya Patti. तो बस ये रही हमारी सब्जी बनकर तैयार है और बहुत ही tasty है। आप बहुत ही कम मसाले वाली हैं। आप इसे झटपट घर में बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये खाने में भी बहुत tasty लगती है। तो ये देखिए हमारी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। बस तो इसे गर्मा गर्म आप परोसिए। ये रोटी, पराठा, चावल सबके साथ खाने में tasty लगती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये आलू छोले मटर की सब्ज़ी कैसी लगी। Thank you.